हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित एक नया वीडियो में। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, जो लोग चार साल से या दो साल एक साल से लगे हुए हैं या हमारे इक्कीस तेईस वाले भाई हों और जो छूट गए हैं उनके लिए खेद भी है। बहाली आज है फिर कल भी आएगी। हाँ, लेकिन बिहार में पंचवर्षीय योजना हो जाता है, जब चुनाव आता है तो चुनावी वादे किए जाते हैं, बहाली दी जाती है, और जब चुनाव खत्म हो हो जाता है तो बहाली दिखता नहीं है। इसीलिए अभ्यर्थी लोग भी परेशान हो जाते हैं और अपना गुस्सा किसी पे निकालते हैं, हम पे हो या किस पे, क्योंकि मोहब्बत भी आप हम ही से करते हैं। इसी कड़ी में इक्कीस तेईस वाले को मौका मिल गया, जिनका बीएड सेकेंड ईयर या डीएलएड सेकेंड ईयर में है, सीटेट पास थे, उनके लिए बल्ले बल्ले हो गया। जो साथी सीटेट जुलाई में एग्जाम देंगे, चूँकि अगस्त में एग्जाम होगा उनका बीस अगस्त को, तो वो लोग कहते हैं मुझे भी मौका दीजिए। बिल्कुल आप लोग का, आप लोग अगर सचिवालय जा रहे हैं बिल्कुल जाइए, क्योंकि जो भी कुछ होना होगा bpsc ही आपको मौका दे सकता है। ये हम एक या कोई और भी जितने भी शिक्षक हैं, हम कुछ नहीं कर पाएंगे इस मैटर पे। अगर हम झूठ बोल दे कि आपके लिए हम आवाज़ उठावे, आपको क्यों नहीं मौका मिलना चाहिए, ये हो गया व्यूज़ कमाने के लिए, ये सच्चाई है। तो ये सब मेरे हाथ में नहीं है, ऊपर वाले से प्रार्थना कीजिए, अगर आपके भाग्य में होगा सीटेट जुलाई वाले तो बिल्कुल मौका मिलेगा, ठीक है। फिलहाल उनके लिए गुड न्यूज़ है, जो लोग बैठेंगे एग्जाम में उनके लिए फॉर्म खुल चुका है, आप देख लीजिए ये फॉर्म है। पहले यहाँ क्या लिखता था, यहाँ पर ये तो विज्ञापन संख्या हो गया, और नेम ऑफ एग्जाम में यहाँ डेमो लिखा हुआ था था ना डेमो। डेमो का मतलब जो तेरह से स्टार्ट हुआ था, यानी प्रैक्टिस कर लीजिए। अब डेमो हट गया है, अब लिखा गया है school teacher school teacher recruitment examination, यानी अब फॉर्म कल से ही स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग के लिए गुड न्यूज है। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग एक कॉपी ले लीजिए, प्लीज़ एक नया कॉपी ले लीजिए। इस कॉपी में देखिए मैंने लिख चुके हैं, अपना नंबर नहीं दिखाएंगे हम। यहाँ देखिए कॉपी के ऊपर में लिख लीजिएगा bihar shikshak bharti दो हज़ार तेईस एडवर्टीजमेंट नंबर जितना है वो लिख लीजिएगा। इसके बाद नेम ऑफ एग्जामिनेशन लिख लीजिएगा, अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। ऐसा हम इसलिए आपको बोल रहे हैं कि चूंकि आप ये कॉपी में लिख लीजिएगा और जब आप एग्जाम पास कर जाते हैं तब आपको जो मोबाइल नंबर दिए रहेंगे, जो ईमेल आईडी, इसके बाद यूजर नेम आपको मिलेगा और पासवर्ड, ये चार चीज़ एक कॉपी में लिख लीजिएगा और इस कॉपी को फाइल में रखिएगा डॉक्यूमेंट के साथ में। हम पहला चीज़ आपको ये बताने के लिए आए हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं हमसे गलती हो गया, कहाँ रख दिए मोबाइल नंबर ये वो, और मोबाइल में रिचार्ज करा लीजिए जिस पे पासवर्ड आएगा, ठीक है, और ईमेल आईडी, ये सब एक फाइल फाइलिंग करना है एक कॉपी बना के, ठीक है। तो ये फॉर्म खुल चुका है, आपको एक दो दिन वेट कर लीजिए, इस पर मैं खुद वीडियो लाऊंगा। जल्दीबाजी में घबराना नहीं है। बहुत सारे लोग प्रोविजनल को लेके भी बोल रहे हैं कि सब प्रोविजनल मेरे पास है, ग्रेजुएशन का अंक पत्र तो है, मार्कशीट है, लेकिन सर्टिफिकेट प्रोविजनल ही है, हम ओरिजिनल नहीं निकाल पाए। या बीएड या डीएलएड के साथी हैं जो अठारह बीस में पास हुए हैं, जिनका बीएड कंप्लीट हुआ है, उनको ओरिजिनल अभी तक नहीं दिया गया है, तो प्रोविजनल से भी काम चल जाएगा, या दो साल हो या चार साल पुराना हो, बिल्कुल नहीं घबराइए। हम बोल रहे हैं ना, जब आपकी बहाली हो जाएगी तब आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देना होगा, ओरिजिनल प्रमाण पत्र देना होगा, तो उस समय दे दीजिएगा, ठीक है। चलिए, यही है, फॉर्म आपका खुल चुका है। इसमें जो भी डॉक्यूमेंट लगेगा आप अपने से मत भरना, ठीक है। देखने के लिए आप देख लेना, कैसे देखोगे, यहाँ हम दिखाते हैं, ये देखो, पहले आप मोबाइल में गूगल खोलना, अपने मोबाइल में चेक कीजिए, गूगल क्रोम खोले। गूगल क्रोम खोलने के बाद आप कुछ नहीं, यहाँ पे आके bpsc लिखना। मैं सभी को काटता हूँ जिससे कि आपको आसानी हो। गूगल में bpsc खुद से भी देख सकते हो, कोई कोई आपको ठग नहीं सकता है, ठीक है। गूगल खुल गया, इसमें आपको लिखना है, क्या लिखना है, यहाँ देखिए मैं क्या टाइप करता हूँ, bpsc. bpsc में लिखा हुआ था, तो bpsc क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद ऊपर में ही पहला साइट खुलेगा W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपका भारत का सत्यमेव जयते Bihar public service commission, आज का डेट सोलह शुक्रवार दिन है, दस बज के आठ मिनट होगा है, ऐसा आपको खुलेगा। खुलने के बाद आपका पहला काम होगा आप यहाँ जाना, इधर बाएं साइड में देखिए history, tender, contact, Hindi fonts, marks, apply online. चूंकि आपको अप्लाई करना है तो अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कीजिएगा। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये खुलेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन। ये दरवाज़ा है, इस दरवाज़ा पे bpsc ऑनलाइन एप्लीकेशन, इस पे क्लिक करना है। क्लिक कर दिए, देखिए, और यहाँ ओके मार दीजिएगा। जैसे ही ओके मारिएगा तो आपके स्क्रीन पर देखिए क्या खुलेगा, सत्यमेव जयते Bihar public service commission, Bihar लोक। और हम लोग का लक्ष्य यही होना चाहिए, यही होना चाहिए, हमें ये चाहिए, राज्यकर्मी का दर्जा लेना है आपको, हमको, सभी को। Welcome to the B P S C online. जब ऊपर आइए, ऊपर आइएगा, अभी आपको लॉगिन नहीं करना है। लॉगिन में आपको यूजर नेम और पासवर्ड ये कहाँ से मिलेगा, तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। जब बैंक में जाते हैं तो पहले खाता खुलवाइएगा, तब ना बाद में पैसा जमा कीजिएगा और निकालिएगा, खाता नंबर मिलता है। उसी प्रकार ये लॉगिन उसके लिए होता है जो रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, यानी bpsc में रजिस्टर्ड हो गए हैं। इसके बाद आपको एक यूजर नेम, एक पासवर्ड मिलेगा, उसको भी अपने मोबाइल में लिख लीजिएगा। मोबाइल में सॉरी कॉपी में, एक नया कॉपी में, वही बोले है ना, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यूजर नेम और पासवर्ड, ये चार चीज़ अपने कंप्यूटर में कंप्यूटर सॉरी हाँ ये कॉपी में लिख लीजिएगा। इस कॉपी को जितने भी मैट्रिक इंटर सभी डॉक्यूमेंट के साथ रखिएगा, ये भविष्य में काम आएगा। और मोबाइल में हमेशा रिचार्ज होना चाहिए, क्योंकि मोबाइल का नियम बदल चुका है, अब रिचार्ज खत्म होगा सिम बंद हो जाएगा चालीस दिन बाद, इसलिए हमेशा पैसा होना चाहिए। और मैसेज का बॉक्स फुल हो जाए तो मैसेज को डिलीट कर दीजिएगा। तो लॉगिन किन के लिए है? रजिस्टर्ड के लिए। तो ठीक है, पहले हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। तो सभी को पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। नीचे आएंगे, जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, एडवर्टीजमेंट नंबर, आपका विज्ञापन संख्या कौन है, जो भी bpsc में बैठेंगे याद कर लीजिए। दो हज़ार तेईस में फॉर्म भर रहे हैं तो छब्बीस बट्टा दो हज़ार तेईस, बोलिए मेरे साथ, छब्बीस बट्टा दो हज़ार तेईस ये विज्ञापन संख्या है। एग्जाम आपका स्कूल टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन होगा, चूंकि आप एग्जाम देने वाले हैं। और ये ऑनलाइन कल से ही स्टार्ट हुआ पंद्रह छः कल से, और ये चलेगा अगले महीना के बारह जुलाई तक। लेकिन अंतिम दिन का वेट नहीं करना है, अंतिम दिन से दस दिन पहले भर लेना है। इसके बाद आपका ये डाउनलोड एडवर्टीजमेंट है, ये सब नहीं करना है, आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आपके सामने साइट खुलेगा, इसमें आपको रजिस्टर्ड करना है, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, आप जो भी है सच सच भर दीजिएगा। इसमें आपका आधार कार्ड भी मांगेगा, क्यों नहीं लेगा भाई, मैं देखता हूँ। अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है, मैं चेक कर लेता हूँ। नीचे आए, इसके बाद नीचे आए, पहला काम रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, अप्लाई ऑनलाइन क्लिक किया, खुला क्यों नहीं ये, मैं देखता हूँ। अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कीजिएगा, अपने आप खुलेगा। रजिस्ट्रेशन करना है ये, ठीक है, अभी नहीं खुल रहा है, पता नहीं क्यों। अभी तो मैंने खोला था लेकिन खुल नहीं रहा है, भगवान जाने क्या हो गया है। तो खुलेगा, इसके बाद आपको सबमिट कर लेना है। देखते हैं, प्रयास तो कर रहे हैं, पता नहीं क्यों क्यों नहीं खुल रहा है। तो आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। ये कल से ये स्टार्ट हो चुका है, अभी पता नहीं क्या हो गया है, मेरे सामने तो एक बार खुला था। तो रजिस्ट्रेशन पहले करना है आपको, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद नहीं खुल रहा है तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो उसमें नाम बोलेगा, आपके पिता पिता का नाम, माता का नाम, शादीशुदा है तो कह दीजिएगा मैरिड है, और पति का नाम, जो भी विवाहित महिला है पति का नाम वहाँ कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर है तो दे दीजिएगा, पति है ना आपके तो दे दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड, पैन कार्ड मांगेगा तो आधार कार्ड अपना दीजिएगा और अपलोड करने बोलेगा, वो साइबर कैफे वाला अपलोड कर देगा। जैसे ही रजिस्टर्ड हो जाएगा सबमिट कर दीजिएगा। तो इसके बाद आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड मिलेगा। देखिए क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा जैसे ही रजिस्ट्रेशन, पहला पहला प्रोसेस क्या है, रजिस्ट्रेशन। जैसे ही रजिस्ट्रेशन कर दीजिएगा आप, रजिस्ट्रेशन ये पहला काम करना है। आप घबराइए नहीं, साइबर कैफे कर देगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको दो चीज़ मिलेगा, पहला यूज़र नेम, यूज़र नेम इसको संभाल के रखिएगा, और दूसरा पासवर्ड मिल जाएगा, पासवर्ड इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। ये दो चीज़, दोनों चीज़ को आप संभाल के रखिएगा कॉपी में, बार बार बोल रहे हैं, कॉपी में यूज़र नेम लिख लीजिएगा, पासवर्ड लिख लीजिएगा, और जो मोबाइल नंबर दिए थे क्योंकि उससे वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद इसके बाद ईमेल आईडी, ये चार चीज़ आप कॉपी में लिख लीजिए, mobile number, email I D, user name और पासवर्ड। ठीक है, अभी पता नहीं क्या हो गया, हैंग कर गया होगा, लेकिन स्टार्ट हो चुका है। तो आप सभी लोग घबराए नहीं, हम आपके लिए वीडियो भी लाते रहेंगे, डॉक्यूमेंट पे भी वीडियो हम बता चुके हैं, लेकिन आप वेट कीजिए दो दिन, क्योंकि हम किसी भी चीज़ पे घबराना है नहीं, हम आपको, हमें भी फॉर्म भरना है तो हम सही बताएंगे आपको, है ना, क्योंकि हमें भी नियोजित बनना है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। कोई भी दिक्कत हो कमेंट कीजिएगा, जवाब नहीं देते तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, उसको हम देखते हैं, उस पर हम वीडियो ला देते हैं। और पढ़ते रहिए, समय बहुत कम है, मैं भी पढ़ रहा हूँ, दिन रात मेहनत करता हूँ, और ऊपर वाले पे विश्वास है, एक सीट मुझे भी चाहिए और आपको भी एक सीट चाहिए। ना मेरी चिंता आप कीजिए ना दूसरे की चिंता करना है, और बिल्कुल आप सिलेक्टेड होंगे, हंड्रेड टेन परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।